प्रिय दोस्तों नमस्कार, स्वागत है हमारे कार्यक्रम bhs jyotish में। हम जो अभी तक हमने जो मेष राशि से लेकर के और कन्या राशि तक के लिए अभी तक हमने जो प्रिडिक्शन किया है, उसमें हमने ये प्रिडिक्शन किया था आपसे कि शनि के उदय होने से जो अस्त थे अभी तक शनि, उसके उदय होने से लोगों के ऊपर क्या असर पड़ेगा। आज बात करेंगे हम तुला राशि के व्यक्तियों के ऊपर शनि के उदय होने से क्या असर पड़ेगा। सबसे पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि जिन लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, वो शेयर जरूर कीजिए। आज बात करेंगे तुला राशि वालों के लिए शनि का जो उदय जो 23 मार्च को हो रहा है, उससे तुला राशि वालों पर क्या फर्क पड़ेगा। तो जो तुला राशि वालों के लिए शनि जो है पंचम भाव से उदय हो रहे हैं। पंचम भाव से जब शनि उदय होते हैं तो पूर्व जन्म कृत दोष को लेकर के चलते हैं। तो इससे क्या होता है कि बड़ी दिक्कत आती है, पता नहीं चलता कि आपका नुकसान कब हो गया। आप बैठे-बैठे आपके पास एकदम फोन आ जाएगा कि यार आपको इतना नुकसान हो गया है। तो इस ढंग के जो है एकाएक जो नुकसान होते हैं वो इस टाइम के नुकसान जब पंचम शनि होते हैं तब जा कर के होता है। खास करके आपको जब पंचम भाव से शनि जो है जो तीसरी दृष्टि उसके सप्तम भाव पर डालते हैं तो व्यापार में भी आपको घाटा होने की संभावना होती है। अगर आप सतर्क नहीं रहे, आप अपने चौकस नहीं रह गए, आप अपने एक्टिव नहीं रहे तो आपको घाटा होने की नौबत आ सकती है। क्योंकि जिस व्यक्ति को आपने काम दे रखा है हो सकता है कि वो समय पर उस काम को पूरा ना करे। इसलिए आपको चाहिए कि आप लगातार अपने काम पर लगातार नजर रखिए, तभी जा कर के आपको ये सब फायदे होंगे। शनि वहां से जो है सप्तम दृष्टि से जो लाभ भाव पर, ग्यारहवें भाव पर जो दृष्टि डालेंगे तो लाभ में कमी हो सकती है और बड़े भाई बहनों के साथ भी हो सकता है कि थोड़ा अनबन हो सकती है, लेकिन लाभ में जरूर कटौती करती हैं। आपको चाहिए कि एक आपको आ, आ, लंबे समय के लिए जो है आप आ, कोई इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, जैसे सितंबर 2025 के लिए के बाद के आप इन्वेस्टमेंट कर सकते हो। फिलहाल अभी आप जो है इन्वेस्टमेंट करना बिल्कुल बंद कर दीजिए, क्योंकि आपको सडनली घाटा हो सकता है। क्योंकि अगर आप चौकस रहे तो हो सकता है कि आपका आपको नुकसान हो, लेकिन बहुत ज़्यादा फायदा होने की उम्मीद नहीं है यहाँ पे। उसके अलावा हाँ, ये जरूर है कि संतान की दृष्टि से इस टाइम आपका बहुत अच्छा, अगर संतान नहीं है तो इस बीच में आपकी संतान होने के योग जरूर बन सकते हैं। आपको चाहिए कि शनि के जो दुष्प्रभाव हैं उनसे बचने के लिए आपको शनि शिवालय में जा कर के महामृत्युंजय का जप आपका अगर आप कर सकते हो तो बहुत अच्छा है। तथा शनिवार के दिन अब अपना कोई पहना हुआ काला कपड़ा या कोई काला कंबल जो है आप मंदिर में जा कर के किसी गरीब व्यक्ति को अगर दान करोगे तो आपके शनि के जो दुष्प्रभाव होते हैं उनसे आप बच सकते हैं। अब बात करेंगे वृश्चिक राशि के लिए। वृश्चिक राशि के जो शनि हैं वो चौथे भाव से उदय हो रहे हैं और वैसे भी वृश्चिक राशि पर जो है शनि की ढैया चल रही है, तो यहाँ पर जो है शनि की जब ढैया चौथे भाव में चलती है तब आदमी को थोड़ा सा मेंटली डिस्टर्ब, माने मानसिक तनाव जरूर हो सकता है कि आपकी वजह से माता को भी आपको कष्ट हो सकता है। भूमि, भवन, जमीन, जायदाद, इनको लेन देन में आपको बहुत सतर्कता निभानी पड़ेगी। जब भी आप भूमि, भवन या गाड़ी या इस ढंग की चीज़ें कोई लेना ले रहे हो या बेच रहे हो तो आपको प्रॉपर कागज़ उसकी चेक कर लेना चाहिए। बिना कागज़ चेक किए हुए, बिना कुछ किए हुए, क्योंकि यहाँ पर क्या होता है कि सडनली आपका प्रोग्राम बना लेकिन एंड टाइम पर जो है आपको हो सकता है बैंक ने लोन देने के लिए मना कर दिया, या आपके कुछ कागज़ गलत निकले, या आपने पैसा दिया और पैसा फिर वापस नहीं आया, ऐसी चीज़ें आप फंस सकते हो। इसलिए यहाँ पर जो है जो भी काम करो बहुत सोच समझ के, बहुत ढंग से निर्णय करने के बाद आप प्रॉपर्टी का लेन देन कर सकते हैं। चौथे भाव से बैठे हुए जो शनि हैं, जो उदय इस टाइम हो रखे हैं, वो शनि जब तीसरे भाव से दृष्टि से डालेंगे तो जो छठे भाव पर जो दृष्टि आएगी, यहाँ से वो नौकरी में तो आपको ठीक ठाक करेंगे, लेकिन वहाँ से जो सप्तम दृष्टि उनकी दसम भाव पर जाएगी तो कामकाज से रिलेटेड थोड़ा सा दिक्कत जरूर होगा, व्यापार से रिलेटेड आपको थोड़ा दिक्कत हो सकती है, स्वास्थ्य से संबंधित भी आपको दिक्कत हो सकती है, क्योंकि उसकी जो दसम दृष्टि है वो आपके लग्न भाव पर जाएगी। लग्न भाव पर जब शनि के चौथे भाव से दसम लग्न पर जब दृष्टि जाएगी तो उससे आपको स्वास्थ्य में थोड़ा सा दिक्कत हो सकती है, बीपी की दिक्कत हो सकती है, वायु तत्व से जितने भी रोग होते हैं, वायु के जो रोग होते हैं, गैस बनना, ये इस ढंग की चीज़ें, या गठिया हो सकता है, या चौथे भाव में जो शनि है वो हो सकते हैं कि छाती से भी रिलेटेड आपको प्रॉब्लम दे सकते हैं। तो स्वास्थ्य के प्रति आपको बहुत सजग रहना चाहिए तथा अपने व्यापार के प्रति भी आपको सजग रहना चाहिए। शनि जब चौथे भाव में रहते हैं तो आपके घर में इलेक्ट्रॉनिक्स उपकरण जो है वो बहुत जल्दी खराब होते हैं। हो सकता है आज फ्रिज खराब हो गया, फ्रिज सही किया तो एसी खराब हो गया, एसी सही किया तो मोबाइल खराब हो जाए, या कोई भी इलेक्ट्रॉनिक्स उपकरण आपके घर में होते हैं तो ये जल्दी खराब होते हैं। जब शनि की ढैया चौथे भाव से शुरू होती है तो इस प्रकार की प्रॉब्लम अपने आप आनी शुरू हो जाती है। उसके अलावा जो है शनि के जो दुष्प्रभाव हैं उनको रोकने के लिए आप मंदिर में जाकर के गरीब लोगों को जो है गजक का दान, गुड़पट्टी का दान आप कर सकते हो। आज के वीडियो में इतना ही। अगले वीडियो में फिर एक नई जानकारी के साथ आपके साथ प्रस्तुत होंगे। तब तक के लिए बहुत बहुत प्रणाम। वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत आभार।